नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अनिल नागर है विनाई एस के इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है आज से हम इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर करेंट अफेर्स की एक नई सीरीज की सुरुवात करने जा रहे हैं जिस पर हम पृति दिन महत्पूर्न और उन करेंट अफेर्स के संबंदित जो भी डेटर रहेंगे वह आप मैं आप सभी के समख्च बताऊंगा और आप सभी को उस बारे में अवगत कराऊंगा उस करेंट अफेर्स के बारे में जो हमारी प्रतियोगी परिच्चाओं के लिए कापी महत्पूर्ण साबित होग और अन्त में मैं आपको करेंट अफेर्स से संबंदित एक कुश्चन भी दूँगा जिसका जवाब आपको कॉमेंट बॉक्स में हमको बताना है तो आज के करेंट अफेर्स पर हम चर्चा करते हैं लेट से स्टार्ट आज का हमारा पहला कुश्चन है कि recently who has been appointed as joint director of CBI हाली में CBI के सन्यूक्त निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो हमारे चार ओप्शन से जिन में से सही उत्तर इसका अनुराग कुमार है अनुराग कुमार जो की पूर्व IPS अधिकारी है इनको joint director या सयूक्त निदेशक के रूप में न्यूक्त किया गया है तो आईए अब हम जानते हैं CBI के बारे में CBI क्या है तो दोस्तों CBI एक भारत सरकार की investigating agency है जिसका गटन 1963 में किया गया था और ये संथानम कमीटी की recommendation पर इस CBI का गटन किया गया था जो की संथानम कमीटी prevention of corruption एक कमीटी को chair कर रहे थे 1962 से 1964 तक इस कमीटी ने अपना कारी किया था और इस कमीटी ने corruption को कम करने के लिए CBI जेसी संस्ता को recommend किया था उसी की दोरान 1963 में CBI का गटन किया गया था CBI को power Delhi Police Establishment Act 1946 से मिलती है इस Act के तहट CBI कारी करती है और CBI के डाइरेक्टर अभी वर्तवान में पूर्व IPS अधिकारी प्रविन सूध है सो आज के जो current appearance में हमने CBI के joint director के बारे में जाना और CBI के जो महत्पून तत्य है उनके बारे में भी जानने का प्रयास किया है सो अमारा अगला question Recently which of the following countries has officially declared the snow leopard as its national symbol हाली में निमलिकित में से किस देश ने आधिकारिक तोर पर हिम तेंदुओं को अपना राश्टिय प्रती कोशित किया है So इसका इसमें चार options है, जैसे कि Khujbikistan, Kajaakistan, Mongolia, Kyrgyzstan इसका सही answer है कर गिस्तान, कर किस्तान एक Central Asian country है जिसने हिम तेंदुओं या इस्तिनो लेपड को अपना नेश्टनल सिंबोल गोशित किया है तो किर्गिस्तान, किर्गिस्तान एक सेंटर लेशन कंट्री है, जो कि ताजिकिस्तान के उपर है, जो चाइना से अपनी बोडर सेयर करती है, और किर्गिस्तान की राजदानी बिसकेख है। इन वीच ओब दा फोलाइंग सीटीज, हाली में आत्मनेवर भारत उत्सव दोजार चोईस का उद्गाटन निम्ने लिकित में से किस सहर में किया गया। इसके चार उप्शन्स में न्यू धेली, हैमदाबाद, हैदराबाद और भोपाल है, परन्तु इसका सही आंसर है न्यू धेली, न्यू धेली में आत्मनेवर भारत उत्सव का आयोजन किया गया। और न्यू धेली में भी ये आयोजन, इस उत्तव का आयोजन भारत मंडपम में किया गया है। आप सभी ने निश्चित तोर पर भारत मंडपम का नाम सुना होगा, चुकि G20 जब संबेलान हो रहा था, उस वक्त भारत मंडपम में ही तमाम जो G20 कंट्रीस है, सदस्य देशों के जो head of state थे, उनको भुलाया गया था, और उन सभी को जो एक meeting हुई थी, वो भारत मंडप होंगे, और यही पर आत्म निर्वर भारत उस्सव भी आयुजित किया गया, हमारा अगला question, इंडिया's first private earth observation satellite, T-set 1A, has been recently launched by which company, तो भारत का पहला नीजी पूर्वी अवलोकन उपग्रे, T-set 1A, हाली में किस company द्वारा लॉंच किया गया है, माफी चाहूंगा, इसमें options गलत टाइप हो गए है, इसके options में link देता हूं, फिर उसके बाद में मैं आपको सही options बताऊंगा, पहला option जैसे, इस रो, SpaceX, तीसरा option, इसपेस इंडिया लिमिटेड, और चोता option टाटा, सो दोस्तो, इसका पहला सही उत्तर है TATA, टाटा के द्वारा ही भारत का पहला private earth observation satellite launch किया गया है, earth observation satellite को ही remote sensing satellite के नाम से भी जाना जाता है, remote sensing satellite वो satellite होती है, जो कि earth के polar orbit में move करती है, जो कि north से south की तरफ move करती है, polar satellite और जो earth observation satellite है, basically इसका काम, earth को observe करना है, earth पर जितनी भी atmospheric phenomena है, क्या event हो रहे हैं, उनके बारे में जानकारी इकटा करना है, और उन जानकारी को किसी भी agency, space agency को provide कराना है, ताकि वो जानकारी देश के विकास, आर्तिक, सामजिक विकास के लिए उप्योग में लाए जा सके, तो हमारा अगला question होगा, When is the government of India planning to end the import of Yuria on the country? भारत सरकार देश से यूरिया का आयार कब खत्म करने की योजना बना रही है, इसके option से 2025, 2027, 2030 और 2040 तक, इसका सही उत्तर दोस्तों 2025 तक है, भारत सरकार 2025 तक यूरिया के import को खत्म करने की planning कर रही है, यूरिया एक chemical है, के मतलब agriculture में इसका use किया जाता है, प्लांट की growth को बढ़ावा देने के लिए, यूरिया का भारत में maximum आयात किया जाता है, और इसी वज़े से उस आयात को कम करने के लिए 2025 तक भारत सरकार ने planning की है, कि हम यूरिया के import को बेन करेंगे, ताकि हमारा किसान भाईयों को जो agriculture input cost जादा हो रही थी, उसको reduce किया जा सके, तो हमारा अगला कुश्च्चन, एकोडिंग टू एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज सबसे आगे है, तो जोग्रोफिकल इंडिकेशन रिपोर्ट के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीस की गई है, उस रिपोर्ट में बताया गया है कि कौन सी स्टेट के पास सबसे ज़्यादा GI टेग है, तो इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश को भारत में सबसे ज़्यादा GI टेग दिये गए है, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि GI टेग एक ऐसी प्रदक्ट को दिया जाता है, जो कि या तो नेचुरल होता है, या मैनमेड होता है, या एगरिकल्चर प्रदक्ट से संबंदित होता है, ताकि उस प्रोडक्ट की उस जगे से पहचान रहे और वो प्रोडक्ट उसी जगे के नाम से जाना जाए इसलिए G.I.T.E.G. दिया जाता है और उसको एक प्रकार से एक exclusive market में identity मिलती है ताकि उसका production जादा हो production जादा होने के साथ साथ उसकी बिक्री भी जादा हो और जो लोग उनको promote कर रहे हैं उनको बनाने का कारी कर रहे हैं उनकी भी income जादा हो इसलिए G.I.T.E.G. दिया जाता है और G.I.T.E.G. में सबसे जादा उत्तरप्रदेश को इस रिपोर्ट में नंबर वन दर्जा दिया गया है हमारा अगला कुश्चन When is world homeopathy day is celebrated every year हर साल विस्व homeopathy दिवस हर साल विस्व homeopathy दिवस कम मनाया जाता है तो options में हमारे पास 7 अपरेल, 8 अपरेल, 9 अपरेल and 10 अपरेल दोस्तो इसका सही आंसर है 10 अपरेल 10 अपरेल को world homeopathy day मनाया जाता है world homeopathy day homeopathy को promote करने के लिए और उसके बारे में awareness को generate करने के लिए इसको celebrate किया जाता है हमें आपको बताना चाहता हूँ homeopathy क्या है homeopathy एक traditional medicine system है जिसके जनक Samuel Hennyman को बताया जाता है Samuel Hennyman इन्होंने 17th century में world home, sorry homeopathy की discovery की तब ही से homeopathy को as a allopathic दवा का alternative की रूप में यूज किया जाता है आज का हमारा फिर अगला question who has been recently appointed as the chairman of the international narcotics control board हाली में अंतराश्टी मादक द्रव्य नियंत्रन board के अध्यक्ष के रूप में किसे नियूक्त किया गया है सो इसमें options है जगजित पावडिया, सुनम सिंग, राधिका सिंग, निर्मला सिंग इसमें chairman नहीं आएगा, माफी चाहूंगा मैं आपसे यह printing mistake हुई है इस international narcotics control board में भारत की तरफ से तीसरी बार नव निर्वाचित जो representative है भारत का वो है जगजित पावडिया, जगजित पावडिया एक महिला है जिनको Narcotics International Narcotics Control Bureau में वापिस तीसरी टर्म के लिए इनने अपोइंट किया गया है, अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि international narcotics control board है क्या, दोस्तों international narcotics control board एक autonomous एंड कोईसी judicial body है जिसका काम United Nation का जो convention है United Nation Convention on Drugs Prevention मैं पूरा convention का नाम याद नहीं कर पा रहा हूं तो उस convention को implement करने के लिए Narcotics Control Board, International Narcotics Control Board की इस्ताफना की गई थी और उसी Narcotics Control Board में भारत के जगजीत पावडेज को representative के तोर पर तीसरी टर्मिन के लिए elect किया गया है आज का हमारा अगला question which organization has recently successfully test the next generation ballistic missile अगनी प्राइम हाली में किस संगटन ने अपली अगली PD की ballistic missile अगनी प्राइम का सफल परिक्चन किया है इसमें चार options है ISRO, DRDO, HELL and none of these तो दोस्तों ballistic missile अगनी प्राइम का हाली में सफल परिक्चन DRDO के दोरा किया गया है DRDO के दोरा किया गया है तो मैं अब आपको ballistic missile क्या होती है और DRDO के बारे में संचिप्त जानकारी देता हूँ सबसे पहले हम जानते हैं कि ballistic missile क्या होती है दोस्तों दो प्रकार की missile अभी working में है डिफेंस में एक का नाम है ballistic missile दूसरा है cruise missile बैलिस्टिक missile वो missile होती है जो जहां से जैसे किसी एक point से धरती के किसी एक point से वो launch हुई और वहां से launch होने के बाद में वो अपर atmosphere में जाती है और अपने target को धरती पर ही hit करती है यह ballistic missile होती है यह एक parabolic shape में move करती है और वही cruise missile होती है वो धरती से थोड़ा सा उपर उठकर target को hit करती है यह धरती से ज़्यादा उपर नहीं जाती है cruise missile जो होती है so cruise missile ऐसे move करती जो कि अब atmosphere से मतलब लाइक earth से थोड़ अउपर जाती है so ballistic missile यह होती है cruise missile यह होती है so ballistic missile अगनी प्राइम का सफल परिक्चन DRDU के द्वारा किया गया है इसका सही उत्तर DRDU है अब DRDU के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि DRDU defense research defense research development organization इस organization की इस्तापना 1958 में की गई थी और इसका headquarter न्यू देली में है दोस्तो जो राज्य सेवा प्राइम्बिक परिच्चा 2024 के लिए तयारी कर रहे है उनके लिए unit 7 में एक topic है कि important institution जो science से संबंदी थे और space technology एक topic भी है उसी topic के अंतरगत एक organization जो की बहुत सारी organization हमको पढ़ना है उसमें से एक महत्पूर्ण organization होती है DRDU DRDU के बारे में मैंने आपको बताया है कि 1958 में इसको constitute किया गया था और इसका headquarter न्यू देली में है इसका मुख्य काम defense sector में जो भी infrastructure है जो भी defense equipment है उनको बनाने का कारण करना है so DRDU का ये basic function है आज का हमारा अगला question which country has recently declared drought as a national disaster हाली में किस देश ने सूके को राष्टी आबदा गोशित किया है so इसमें चार options है जैसे जिंबामबे, नाइजीरिया, सुडान, भारत so दोस्तो इसका answer है जिंबामबे जिंबामबे ने अभी सूके को national disaster गोशित किया है जिंबामबे की राजदानी हरा रहे है so यह basic जानकारी हमें होना चाहिए इसी के साथ आज के हमारा current affairs के topic जो थे हमने चर्चा कर ली है और यह समापत होते हैं मैं आपको अगला question आज के लिए बताना चाहता हूँ कि हमने जैसे CBI के बारे में पढ़ा है एक investigating agency है ठीक उसी परकार एक और investigating agency जो की money laundering से संबंदित भारत में कारी कर रही है उसका नाम है enforcement directorate यानी ED तो ED के बारे में आपको बताना है कि ED के current director कौन है और ED किस एक्टे के तेहत काम करती है यह दोनों ही question मुझे लगता है कि मद्यप्रदेश लोग सेवा आयोग द्वारा आयुजित राज्य सेवा प्रारंबिक परिच्चा राज्य सेवा मुख्य परिच्चा में महत्मुन हो सकते हैं इन question के answer आप जरूर हमें comment box में बताईएगा और कुछ सुजाव दीजिएगा जिसके बारे में हम अच्छे से improve कर पाएं और हमारे जो current affairs से संबंदी topic से उन पर और work कर सके इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त करते हैं मिलते हैं next lecture में और current affairs जो भी कल के current affairs हम cover करेंगे जिसमें कल से संबंदी जो भी news होगी वो मैं आपको बताऊंगा जो तमाम पिर्तियों की परिचाओं के लिए महत्पूर्ण साबित होंगे इसे के साथ आज की वीडियो को हम समाप्त करते हैं जै हिंद, जै भारत, हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए जै हिंद